पाठ 20 दैनंदिनी लेखन और अनुच्छेद लेखन DIARY WRITING and paragraph writing. दैनंदिनी लेखन। दैनंदिनी का अर्थ है प्रतिदिन। लेखन का मतलब लिखना। इस प्रकार दैनंदिनी लेखन का तात्पर्य हुआ प्रतिदिन लिखी जाने वाली प्रत्येक दिन की ऐसी प्रिय या अप्रिय घटना जिसने मन को प्रभावित किया हो, उसे लिपिबद्ध करना ही डायरी या दैनंदिनी लिखना कहा जाता है। अपने दिल के उद्गार को व्यक्त करने का यह सबसे अच्छा माध्यम माना जाता है। दैनंदिनी या डायरी लिखने से पहले लिखने का दिन तथा दिनांक अवश्य लिखना चाहिए। लिख लेने के पश्चात नीचे अपना हस्ताक्षर भी करें, क्योंकि कभी-कभी व्यक्ति द्वारा लिखे गए यही उद्गार साक्ष्य बन जाते हैं। उदाहरणार्थ, एक, सोलह मई 2013 बुधवार, रात्रि नौ बजे। आज का दिन मैं शायद कभी न भूल पाऊँगी, क्योंकि प्रातःकाल भ्रमण के समय जो घटना मेरी आँखों के सामने घटी, उसका दृश्य बार-बार मुझे दहला जा रहा है। हम सड़क पार करने जा ही रहे थे कि एक तेज गति से आती हुई एक कार ने एक छोटे बच्चे को इतनी तेज टक्कर मारी कि वह बच्चा हवा में उछल गया और नीचे गिरते ही उसकी साँसें थम गईं। मैं बेबस सी खड़ी रह गई और कुछ भी न कर सकी। यह भयावह दृश्य मैं कभी भी भुला न पाऊँगी। चित्रा। दो, दस फरवरी 2013 शुक्रवार, रात्रि साढ़े नौ बजे। आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आज मेरा जन्मदिन है। मैं सुबह से ही पिताजी द्वारा हर बार दिए जाने वाले तोहफे की तरह इस बार भी इंतजार कर रही थी। वैसे तो मेरे पिताजी ऑफिस से हर दिन शाम को आठ बजे घर आया करते थे, किंतु आज पाँच बजे ही आ गए थे। उनके हाथ में कोई पैकेट न देखकर मैं बहुत निराश हुई। शाम को जब मैंने केक काटने के बाद अपने पिताजी का पैर छुआ तो उन्होंने मुझे ढेरों आशीर्वाद दिए और अपनी जेब से एक छोटा सा पैकेट निकालकर मेरे हाथ पर रख दिया। यह और कुछ नहीं, मेरा चिर प्रतीक्षित मोबाइल था, जिसे पाकर मैं फूली न समाई। मेरा आज का दिन बहुत ही खुशगवार रहा। श्रुति। अनुच्छेद लेखन। किसी भी विषय पर अपने विचारों को पूरी तरह किंतु संक्षेप में लिखना ही अनुच्छेद कहलाता है।
अनुच्छेद में जो विषय हम लिखने के लिए चुनते हैं, उसी से संबंधित समस्त पहलुओं को सम्मिलित करते हुए अपने विचार व्यक्त करने होते हैं। अनुच्छेद लेखन में प्रारंभ से लेकर अंत तक भाषा में प्रवाह होना चाहिए। भाषा सरल, सुगम तथा रोचक होनी चाहिए। वाक्य बेशक छोटे-छोटे लिखे जाएं, किंतु सरसता बनी रहनी चाहिए। एक अनुच्छेद लिखने के लिए किसी भी विषय का एक ही पक्ष लेकर उसका वर्णन करना चाहिए। उदाहरणार्थ, परिश्रम का महत्व। परिश्रम से घबराना नहीं चाहिए। कठिन से कठिन काम भी परिश्रम से आसान हो जाता है। परिश्रम से जी चुराने वाला व्यक्ति आलस्य में समय बिताता है। आलसी व्यक्ति के जीवन का कोई लक्ष्य नहीं होता। वह सदैव आज के काम को कल पर टालता है। उसमें कार्य के प्रति उमंग, उत्साह और स्फूर्ति नहीं होती। आलस्य उसके जीवन की शक्तियों को कुंठित कर देता है। इसके साथ ही आत्मविश्वास में भी कमी ला देता है। परंतु जो व्यक्ति परिश्रम से जी नहीं चुराता, समय पर अपना काम समय से कर लेता है और कठिनाइयों से भी नहीं घबराता, वह जीवन में कभी भी असफल नहीं होता। इसलिए जीवन में ऊंचा उठने का रहस्य परिश्रम ही सफलता की कुंजी है। अनेकता में एकता। अनेकता में एकता भारतवर्ष की एक विशेषता है। इस विशाल देश में Hindi, मराठी, उड़िया, बंगला, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, पंजाबी आदि अनेक भाषाएं बोली जाती हैं। प्रत्येक प्रदेश की वेशभूषा और खान-पान भी अलग है। धर्म के क्षेत्र में यहाँ अनेक पथ और संप्रदाय हैं। विभिन्न धर्मों के लोग अपने-अपने त्योहारों को अपने अनुसार मनाते हैं। नृत्य और गायन में भी प्रत्येक क्षेत्र की अपनी-अपनी विशेष पद्धति है। यही नहीं, प्रकृति ने भी इस देश को विविधता से मंडित किया है। यहाँ का मौसम भी प्रत्येक दो मास के अंतराल पर बदल जाता है। इसीलिए यहाँ बसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत और शिशिर जैसी छह ऋतुएं होती हैं। यहाँ की भूमि भी कई प्रकार की है। कहीं दूर दूर तक सपाट मैदान है तो कहीं ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं, कहीं ऊंचे पठार हैं और कहीं विशाल मरुस्थल। इस प्रकार भाषा, संस्कृति और धर्म आदि की भिन्नताएं और भौगोलिक विविधताएं होते हुए भी हमारा यह देश एक है और इस देश में रहने वाले सभी एक हैं।